हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। फ्रेंड्स, आप लोग लगातार बार बार एक ही चीज़ कमेंट कर रहे हैं कि Court Case पे मैं अपडेट दूँ, Court Case में क्या हुआ। और जैसा कि मैंने आप लोग को कल बताया था कि जो टीसीएस है वो 10 फरवरी तक बिजी है और उसके बाद जो है यानी 11 फरवरी या फिर 12 फरवरी से आपका ग्रुप डी का एग्ज़ाम स्टार्ट हो सकता है। तो उस पर भी लगातार लोग कमेंट कर रहे हैं कि अगर Court Case तब तक चलता रहता है तो क्या होगा, क्या Court Case की वजह से एग्ज़ाम और आगे बढ़ जाएगा या फिर एग्ज़ाम अपने टाइम पे स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि फरवरी में स्टार्ट हो जाएगा, सेकंड वीक या फिर मैक्सिमम थर्ड वीक कह सकते हैं। थर्ड वीक नहीं जाएगा अगर सब सिचुएशन नॉर्मल है तो जो अभी प्रेजेंट में दिख रहा है सिचुएशन, अगर वैसा सिचुएशन रहता है तो वैसे भी थर्ड वीक नहीं जाने वाला है, यानी कि जस्ट आपका जो है एसएससी फेज नाइन का एग्जाम है दो से दस तक, उसके बाद आपका स्टार्ट हो जाएगा अगर सब कुछ सही रहा तो। लेकिन इसके साथ साथ अभी कुछ और भी रीज़न है जो थोड़ा सा कन्फ्यूज़न क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपसे यही कहूँगा, बस आप लोग प्रिपरेशन पे फोकस करें, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ। फ्रेंड्स, आपके हाथ में इसके अलावा कुछ नहीं है, जो आपके हाथ में आप वही चीज़ कर सकते हैं। अगर आप लोग डेट्स के बारे में लगातार परेशान रहेंगे तो इससे क्या होगा कि आपको ही मेंटली प्रॉब्लम हो जाएगा, आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे, किसी का गुस्सा कहीं भी निकालेंगे, एग्ज़ाम नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा है। क्योंकि मैं जानता हूँ फैमिली का भी प्रेशर पड़ता है, अगल बगल पड़ोसियों का प्रेशर पड़ता है कि इतने दिन से प्रिपरेशन कर रहा, अभी तक कुछ नहीं किया, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ। तो फ्रेंड्स, इन सब चीज़ को आप कंट्रोल करना सीखिए और कुछ दिन के लिए दिमाग से ये निकाल दीजिए कि आप किसी एग्ज़ाम डेट का वेट कर रहे हैं, या फिर मैं सिंपल सी ये कहूँ बात कि अगर घर में भी कोई आपको बार बार परेशान कर रहा है आपकी नौकरी को लेकर के, तो आप इग्नोर करना सीखिए, क्योंकि हर किसी से आप जवाब नहीं लड़ा सकते हैं, हर किसी के बात का आप जवाब नहीं दे सकते हैं। तो आपको समझना होगा, आपको अपने अंदर मैच्योरिटी लाना होगा, आपको अपने अंदर थोड़ा सा कंट्रोल लाना होगा, ठीक है। अगर कोई कुछ बोलता है तो सुन लीजिए, उसे रिप्लाई मत करिए, क्योंकि इससे बात बिगड़ता है, बनता नहीं है, और बात बिगड़ेगा तो फिर आप ही का नुकसान होगा। क्योंकि मैं बार बार कहता हूँ, आप एक ही एग्ज़ाम को अपनी लाइफ नहीं बना सकते हैं। अगर इसमें किसी कारणवश आपका नहीं हो पाता है, जैसे कि मान लीजिए कुछ लोगों का फॉर्म रिजेक्ट हो गया है, जो लोग Court Case का वेट कर रहे हैं, या फिर किसी का कोई और रीज़न है, पढ़ाई नहीं हो पाई है, या फिर अभी भी नहीं पढ़ पाएंगे, उनके साथ कुछ ऐसा सिचुएशन है, तो उनको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मन में निगेटिविटी लाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और जिनके पास मान लीजिए अभी तक भले उन्होंने कुछ भी किया है लेकिन फॉर्म एक्सेप्ट है, और अगर अभी भी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो वो पॉसिबल है, अभी दो तीन महीने का समय है, प्रिपरेशन आसानी से कर सकते हैं। लेकिन कभी भी ये नहीं सोचना चाहिए कि अगर इसमें नहीं हुआ तो मैं कहीं का नहीं रहूँगा, सुसाइड कर लूँगा, ये कर लूँगा, करो। बहुत से लोग ऐसे सोचते हैं, तो ये काफ़ी गलत थिंकिंग है फ्रेंड्स। आपको इतना निगेटिव नहीं होना चाहिए। लाइफ में बहुत से अपॉर्चुनिटीज़ आएंगे और आपको उनके फ़ायदे उठाने को मौके मिलेंगे, ठीक है। तो इसको लेकर के आप परेशान मत होइए, केवल प्रिपरेशन फोकस करिए। हमारा बात है सबसे पहले Court Case Update का आज का, कि Court Case में क्या चल रहा है, कुछ अपडेट नहीं मिल रहा है। तो फ्रेंड्स, आपको मालूम है कि इस Court Case की हियरिंग जो पहली वाली थी वो 28 सितंबर को होनी थी, यानी कि उसी दिन Court Case का एडमिशन होना था, तो उस दिन नहीं हुआ था।
फिर नया डेट मिला था एडमिशन के लिए ही 26 अक्टूबर को, तो उस दिन भी नहीं हुआ। ठीक है, अब आप जान रहे हैं आज एक नवंबर हो चुका है, अभी तक उस पर कोई अपडेट नहीं मिला है। फिर से नेक्स्ट डेट उस दिन तत्काल नेक्स्ट डेट मिल गया था कि 26 अक्टूबर को होगा नेक्स्ट हियरिंग, यानी कि एडमिशन 28 सितंबर को नहीं हो पाया था। लेकिन जब 26 अक्टूबर बीता है उसके बाद कहीं भी कोई अपडेट नहीं मिल पा रहा है, बस वही हो रहा है, case is not in list. ठीक है, तो लिस्ट पे नहीं है केस, तो यानी कि कब होगा कोई कंफर्मेशन नहीं है इसके आगे कि मतलब ये जो केस है उसकी हियरिंग होगी कि नहीं होगी। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ये लोग तो Court Case पहले भी हार चुके हैं, ठीक है, अपनी खुद की गलती की वजह से, एडवोकेट की गलती की वजह से ये लोग सस्ते एडवोकेट रख लिए, जिसकी वजह से केस हार गए। फिर दूसरा केस हुआ, उसके ऑर्डर को पेंडिंग में रख दिया गया इस केस में इंक्लूड करने के लिए, ठीक है, मर्ज कर दिया गया। और यहाँ पे जब तीसरे केस की हम बात करते हैं, जो अभी तक ये केस फाइल ही नहीं हो पाया है, तो इसके बारे में हम बहुत ज़्यादा क्यों सोचे कि बहुत लंबा चलेगा या फिर फरवरी मार्च तक जाएगा, जब अभी तक इसकी हियरिंग स्टार्ट नहीं हुई है, तो हम इसके बारे में क्या कह सकते हैं। हमें तो यही लग रहा है कि फिर से पिछले बार की तरह ये गैंग पैसा कमा लिए कैंडिडेट से और फिर से केस से पीछे हट जाएगी। पिछली बार तो लोग केस हार गए थे जानबूझ के, ठीक है, ऑलमोस्ट जानबूझ के ही कहेंगे, क्योंकि बहुत सस्ता एडवोकेट रखे थे, वो जो फालतू बकवास करता था, हमको धमकी देता था, हम सही बोलते थे। तो मैं हमेशा कहता हूँ मैं किसी धमकी से नहीं डरता हूँ, अगर मैं सही हूँ तो सही हूँ, सिंपल सी बात, अगर आप भी सही हो तो आपको किसी से नहीं डरना चाहिए। लेकिन रियलिटी ये है फ्रेंड्स कि यहाँ भी जो हो रहा है, ये जो न्यू एडवोकेट लिए मुझे नहीं लगता ये भी कुछ ज़्यादा अच्छे हैं, क्योंकि अगर ये अच्छे होते तो अब तक हियरिंग करा चुके होते अट्ठाईस सितंबर को ही। अब आप सोचिए, ऐसा किसी केस में देखने को नहीं मिला होगा आपको कि पहले अट्ठाईस सितंबर को डेट मिलता है, हियरिंग नहीं होता है, फिर दोबारा लगभग एक महीने बाद छब्बीस अक्टूबर को डेट मिलता है, हियरिंग नहीं होता है। हियरिंग वर्ड आप यूज नहीं कर सकते आप यहाँ तो अभी एडमिशन नहीं हुआ केस का, केस एडमिशन जब नहीं हुआ केस का तो आप सोच सकते हैं हियरिंग की बात कहाँ से आएगी। ठीक है, पहले दिन एडमिशन होता है, यानी कि जब एक दिन डॉक्यूमेंटेशन होता है जो आपका सत्ताईस तारीख को, तो मैं आपको बता दिया था, मैं बोला था कि कल हियरिंग होगी, हियरिंग में वही एडमिशन होना था, नहीं हुआ उस दिन। फिर क्या हुआ था, फिर छब्बीस अक्टूबर उस दिन भी नहीं हुआ, अब उसका कोई अपडेट ही नहीं है। अब पता नहीं ये लोग केस खुद मतलब बाहर ले लिए हैं कि क्या किए हैं, मुझे नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन रियलिटी क्या है कुछ समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन मैं आपसे यही कहूँगा फ्रेंड्स, अगर आप लोग का फॉर्म रिजेक्ट है, आप इससे बहुत ज़्यादा उम्मीद बनाए हुए हैं, तो मैं अब आपसे यही कहूँगा बहुत ज़्यादा उम्मीद ना बनाएं, क्योंकि इस Court Case के माध्यम से तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। बाकी अदर कहीं से किसी सोर्स से अगर कुछ आपका हला वाला होता है तो ठीक है, लेकिन इस Court Case से कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि इस गैंग की सच्चाई सामने आ चुकी है। ये लोग पिछले बार पैसे लूटे थे, लगभग एक लाख रुपये आप लोग का ऐड लिए थे, ठीक है, और उसका कहीं भी कोई रिकॉर्ड नहीं दिया गया कि आपका पैसा कहाँ खर्च किया गया, क्योंकि एडवोकेट वो तीन हज़ार चार हज़ार वाले थे, आपको मालूम होगा, ठीक है, वो कैट के एडवोकेट मतलब कैट में केस लड़े थे, वो थे कहाँ के, हाई कोर्ट के थे, ठीक है। और दूसरा केस जो इसमें प्रेजेंट में चल रहा है ये वाला, तो ये क्या है आपका, ये हाई कोर्ट में चल रहा है और एडवोकेट इस बार कोई और है, तो उनके बारे में मुझे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं है। लेकिन पिछले बार एडवोकेट तो खुद अपनी सच्चाई दिखा दिए थे, वो बार बार धमकी देते थे, ये करते वो करते, क्यों सच्चाई सामने ला रहे हो, ये करो, ठीक है। तो उनको लगता था कि मेरे मतलब वीडियो से केस बदल जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। अरे भाई जज मेरा वीडियो थोड़ी देखने आएगा, जज अपने प्रूफ के ही बेस पे बात करेगा। आप जो वहाँ पे अपने आर्गुमेंट पेश करोगे उसी के आधार पर आपको ऑर्डर मिलेगा, सिंपल सी बात है, इसमें दूसरा तीसरा कोई कुछ नहीं कर सकता है, ठीक है, जो मैं लगातार आपसे कह ही रहा था। तो फ्रेंड्स मैं यही कहूँगा, आप इस Court Case की उम्मीद ना करें, इससे आपको कुछ मिलने वाला है। और जो लोग एग्जाम डेट को लेकर के परेशान हैं कि अगर ये Court Case खिंच जाता है तो क्या होगा, तो फ्रेंड्स मैं फिर वही कहूँगा, ये Court Case अभी तक जो है एग्जिस्टेंस में ही नहीं है, यानी कि अभी तक जब ये स्टार्ट ही नहीं हुआ है, इसका एडमिशन ही नहीं हुआ है, तो फिर हम कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि फरवरी मार्च तक खींचेगा। हाँ, इसके अलावा कोई नया केस कर दे तो अलग बात है, लेकिन इस केस का वजूद बहुत ज़्यादा नहीं है, आप समझ सकते हैं। जब दो दो डेट मिलने के बावजूद भी इस केस का एडमिशन नहीं हो पाया है तो आगे केस नहीं बढ़ने वाला है। मुझे लगता है ये लोग केस खुद वापस ले लिए, ऐसा हो सकता है, ताकि हो सकता है इनका पैसा घट गया हो या फिर पैसा ऐड के फिर गायब हो जाए पिछले बार की तरह, ये भी हो सकता है, कुछ भी रीज़न हो सकता है। लेकिन सच्चाई यही अब लग रहा है कि केस आगे नहीं बढ़ पाएगा और इसकी वजह से जो बाकी केस जिसका ऑर्डर रुका हुआ था वो भी खत्म हो जाएगा इसी के साथ। तो बस यही कहूँगा कि आप लोग लाइफ में आगे बढ़ना सीखिए, किसी एक के पीछे ना परेशान होइए, क्योंकि इससे मुझे बहुत कम उम्मीद दिख रही है। ठीक है, मैं आपसे यही कहूँगा जो लोग एग्ज़ाम का वेट कर रहे हैं वो लोग बहुत ज़्यादा मतलब अब वेट ना करें, केवल प्रिपरेशन पे फोकस करें, क्योंकि लास्ट का प्रिपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर लास्ट के एक दो महीने में अच्छे से प्रिपरेशन कर लेते हैं तो भले पीछे का भूल गए हो तो आपको अचानक रिवाइज हो जाएगा अपने आप, दो महीने अगर पढ़ लेते हैं तो। तो मैं फ्रेंड्स आपसे यही कहूँगा अभी आप फरवरी को ही टारगेट करके चलिए। हाँ, लेकिन अगर उससे पहले कोई कहता है, जैसे बहुत लोग अभी भी अफवाह फैला रहे हैं दिसंबर में होगा, जनवरी में होगा, तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जनवरी में कुछ कम ही डेट खाली हैं जिनमें N T P C C B T two हो सकता है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। ठीक है, क्योंकि तब तक जो है आपका सी बी टी टू का रिजल्ट भी प्रिपेयर हो जाएगा। मैं बताया था रिजल्ट प्रिपेयर होना स्टार्ट हुआ था लेकिन स्लो हो गया था, क्यों? क्योंकि एम आई का स्किल टेस्ट बीच में आ गया था। ठीक, अगर इसे इसके आगे पीछे बहुत ज़्यादा एग्जाम नहीं होते तो इसका रिजल्ट एक से डेढ़ महीने में आ जाता, वो सही बात है। लेकिन इतने एग्जाम पड़ गए इस समय और एजेंसी एक ही आपको मालूम है, तो फिर इस वजह से उसको भी लटकाना पड़ेगा, उस रिजल्ट को भी। और मैं बता ही रहा था कि रिजल्ट तभी आएगा जब सी बी टी टू कन्फर्म हो जाएगा, यानी शेड्यूल हो जाएगा। तो सी बी टी टू के लिए वही जनवरी का ही डेट मुझे दिख रहा है। अगर जनवरी में सी बी टी टू होता है तो उसका भी रिजल्ट आपको मालूम है पंद्रह पंद्रह नवंबर के बाद कभी भी आ सकता है। ठीक है, मैं बस आपसे यही कहूंगा Court Case का बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, आप एग्जाम के प्रिपरेशन में लगे रहिए, अदरवाइज आपका नुकसान हो सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।